हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मै चैनल, इस वीडियो में ऑन्बॉक्सिंग करने वालू हूं हैविल्स के रूम हीटर का, जो की ब्लोवर के नाम से भी जाना जाता है, हीटर का मॉडल है सिस्टर जो है विल्स तुम्ले वार्ट की ये रूम हीटर है, फ्रेंड्स अगर आ हैоме holy company कैई रूमGo हो में इस पर हमें वने और की प्रोड़क्त वरिंटी मिलती सिह यह और यह प्रोडक कुछ सिधूर yardım'd का है इस बाक्स में एक मिल्टी और एक किन्स्रक्शन के ऋछाद मिलते हैं और रेटेट पापर तीए थ्टू तूजनव crisp of जैसा कि आप देख सकते हैं और वोल्टेज रिक्वाइड फर दिस रूमिटर इस तू फोर्टी वोल्ट और इसकी एमर्पी है लाल सकते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं यह इसका फ्रांट में जो है वह हीटिंग अलिमेंट है और थर्मो इस्टेटर कंट्रोल नॉब दिया गया यहां पर दो नॉब मैं दिखाऊंगा इस प्रोड़क्ट की ऑन्वाक्सिंग के बाद और इसकी हाइड भी अजेस्ट ओपिन कर लिया और यह पहली चीज जो आपको इस काटन के अंदर मिलती है वह इंस्ट्रक्शन मैनुल मिलती है ऑप्रेटिंग इंस्ट्रक्शन दिये गए इस अब देख सकते हैं यह इंस्ट्रक्शन से और यह वारेंटी पेपर है इस रूम हीटर कर तो आई विल रेकोमे प्रेटर टेक्निकली हम लोगों को जाने की ज़रुवत नहीं है आप इसली इसे ऑपरेट कर सकते हैं बेरी इजी टू यूज है और यह वारेंटी पेपर है सेम इस्ट्रक्शन मैनुल के अंदर है और यह इसका काटन तो फ्रेंट्स इस रूम हीटर के अन्बाफिंग हो चुकी है और यह प्रोड़क्ट हमारे सामने है और देख सकते हैं आपकी यह प्रोड़क्ट बहुत यह अट्रक्टिव डिजाइन इस प्रोड़क्ट का है विल्स सिस्टर रूम हीटर का मैं इसका क्लोज लुक दिखाता हूं आपको यह इसका फ्रंट है एक हैंडल भी दिया गया इस वह इजी कैरी करने के लिए यह एंडल है आप इसली कैरी कर सकते हैं और एक आड़्जेस्टर है जो मैंने आपको सुरूर में बताया था यह हाइट आड़्जेस्टर है आप इससे आड़्जेस्ट करके आप इसके यह लोगों को पूचा कर सकते हैं अब बहुत ही अच्छी डिजाइन है इस हैवल्ज पॉड़क के और मैं साइड वी दिखाता हूं इसे कुछ इस तरह का यह दिखता है यह बैक साइड है आइक अगेंड अधर साइड इस दिस्ट सेम साइड इसका बैक साइड मैं दिखाता हूं इस रूमीटर से इस नहीं आ दिए गया है और यह इसका टॉप है आप दो नॉब दिए गया है इसके टॉप पे आप देख सकते हैं दो नॉब है एक लोग और एक हाई के लिए यह लोग पे है भी और यह हाई है यह अधर नॉब है जो आफ कूल वार्म होट तो बैसिकली यह थर्मोस्टेट का नॉब है आप अपको ही साफ से एड्जिस्ट करनी परेगी से थर्मोस्टेट को हाई पे रखे धिरे-धिरे सुलूली रोटेट हो गाई है और यह है में नॉब जो कि अभी आफ मोड पे है आप अगर नॉर्मल एयर थ्रो करवाना चाते तो कूल पे आप डाल कर रूमीटर को यूज़ कर सकते हैं और थर्ड ऑप्शन इस वाम तो जैसे भी आपके रिक्वार्मेंट हो आप उसी साफ से इसको एड्जिस्ट कर सकते हैं और यह इंडिकेटर है जब आप स्विच आन कीज़ेगा तो यह इंडिकेटर जल जाएगा आपको इसे स्विच आन करके दिखाता हूं यह प्रोड़क्ट कैसे यूज़ करना है एक स्पेशल इंस्ट्रक्शन और एक इंफर्मेशन में देना चाहूंगा जब भी आप ब्लोवर को यूज़ करें तो मेक स्यूर कि आप इसे किसी भी कप्रे वेगारा से आप इसे कवर ना करें इस पर इन्होंने वार्निंग भी दे रखिए वार्निंग डू नॉट कवर अब यह नॉर्मल हवा थो करने लगा जो नॉर्मल एर है वो थो कर रहा है जो कि बिल्कुल भी वाम नहीं है मैं वार्म पर कर रहा हूं और यह गर्म हवा थो कर रहा है अच्छा का सा गर्म हवा थो कर रहा है और इंडिकेटर आप देख रहे हैं यह जल रहा है इंडिकेट तो दोस्तों इसमें ज्यादा कुछ ऐसा नहीं है जो मैं आपको बता सकूँ यह डिमस्ट्रेशन इसका मैंने आपको दे दिया है बहुत इजी टू यूज है जब पावर से कनेक करना है और इसे ओन कर देना है और यह बढ़ी का आट सब्सक्राइब करिए डिजेश हरे हो ने से जान मैं कले चैनल को hen झाल